हेलो एवरीवन, जैसे जैसे टाइम कम होता जा रहा है वैसे वैसे आपकी भी दिल की धड़कन तेज होती जा रही होगी, क्योंकि एग्जामिनेशंस का टाइम पास आ रहा है। प्रैक्टिकल्स का दौर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, कुछ स्कूल्स में होने वाला है। और आज जो वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ वो क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी सब्जेक्ट से है। अगर आपका टॉपिक चैप्टर वन पर बेस्ड है, वेरिएशंस इन Psychological Attributes, तो इस चैप्टर से रिलेटेड अगर आपने अपना वाइवा तैयार किया है, कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो मुझे लगा कि आपके साथ डिस्कस करने चाहिए वही इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। लेकिन साथ में इतना भी कहना चाहूँगा कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को आप जरूर देखिएगा, वहाँ पर आपको कुछ और वीडियोस के लिंक्स भी मिलेंगे। तो let's look at some some of the very important questions जो मुझे लगता है आपके लिए हेल्पफुल होंगे। तो क्योंकि आप जानते हैं कि आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं होंगे, वन वर्ड आंसर्स भी हो सकते हैं, वन लाइन आंसर्स भी हो सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप उन क्वेश्चंस के ऊपर फोकस करें जो बेसिक क्वेश्चंस हैं चैप्टर्स के। और जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ मैंने फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए दिया है, what do you mean by individual differences या फिर सिचुएशनिज्म या फिर असेसमेंट। आपको बताना है इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या होते हैं अगर आपसे एग्जामिनर पूछता है, क्योंकि ये भी आपको बता देता हूँ, कुछ वीडियोस में ऑलरेडी मैंने ये बता दिया है कि एक्सटर्नल एग्जामिनर, इंटरनल एग्जामिनर और साथ में ऑब्जर्वर भी वहां पर बैठे होंगे, तो आपको थोड़ा सा अलर्ट होकर बैठना है। So look at the very first question here और आपको आंसर देना है इसका इंडिविजुअल डिफरेंसेस एक्चुअल में क्या होते हैं। इंडिविजुअल डिफरेंसेस एक्चुअल में होते हैं distinctiveness and variations among people's characteristics and behaviour pattern. अब डिस्टिंक्टिवनेस और वेरिएशंस, ये ऑलरेडी फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है कि जो डिस्टिंक्टिवनेस या वेरिएशंस आता है लोगों के बिहेवियर में, और आप, आपको मालूम ही है कि हर किसी का डिफरेंसेस रहता है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं Psychological Attributes की। हर किसी की सोच, हर किसी के जो काम करने का तरीका सेम नहीं रहता, तो इसलिए यहाँ पर बोला गया कि ये सब के सब क्या हैं, डिस्टिंक्टिवनेस है या वेरिएशंस हैं जो लोगों की कैरेक्टरिस्टिक्स और बिहेवियर पैटर्न होते हैं, सब के सब इंडिविजुअल डिफरेंसेस में आते हैं। ऐसी सेकंड देखिए सिचुएशनिज्म है। सिचुएशनिज्म का मतलब क्या होता है, जब आपका बिहेवियर चेंज होता है due to the given situation. आप किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में अलग से बिहेव करेंगे, कोई और इंडिविजुअल होगा उसका बिहेवियर अलग होगा। कहने का मतलब क्या है कि आपका बिहेवियर चेंज हुआ ड्यू टू the situation, तो इसलिए इसको बोलते हैं situationism, when one और someone behaves in that particular situation. Next है आपका असेसमेंट। आप देख सकते हैं क्वेश्चन थ्री, इसी का ही वन पार्ट का थ्री पार्ट है, इसमें असेसमेंट बताना है। ये क्या होती है, ये एक मेजरमेंट होती है एक Psychological Attributes की इंडिविजुअल्स के और उनकी इवेल्युएशंस करना। अब हमने Psychological Attributes की मेजरमेंट करनी है, उनको इवेल्युएट करना है। इवेल्युएट करना क्या होता है, हम सारा जजमेंट करते हैं, तो ये असेसमेंट होती है। सिंपल वर्ड्स में इसका मतलब जजमेंट ही होता है एक्चुअल में।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। आपको बताना है enduring beliefs about the ideal mode of behaviours is called. एक एंड्योरिंग बिलीफ होता है जो आइडियल एक बिहेवियर होता है, एक मॉडल ऑफ बिहेवियर होता है, उसको क्या कहते हैं? तो इट्स वेरी क्लियर, उन्हें कहते हैं वैल्यूज। यहाँ पर आपको वैल्यूज बताना है। क्वेश्चन थ्री देखिए, what is a method in which a person provides factual information about himself और हर सेल्फ। एक पर्सन अपने बारे में, या आ, लड़की है या फीमेल है या मेल है, वो जब कोई अपने बारे में वो बताते हैं अपनी रिपोर्ट, तो एक्चुअल मैंने रिपोर्ट वर्ड यूज ही कर दिया, तो उसको हम क्या कहेंगे? तो ऑफकोर्स हम कहेंगे वहां पर सेल्फ रिपोर्ट होती है वो। क्वेश्चन फोर देखिए, which approach considers intelligence as an aggregate of, ये हम कहेंगे एग्रीगेट किस चीज का है, एबिलिटीज अबाउट हिमसेल्फ या हरसेल्फ। तो ये क्या चीज है, ये जो है किसके बारे में कहा जाएगा, यहाँ पर कौन सी अप्रोच है वो? तो यहाँ जो राइट आंसर आपको देना है, the correct answer is psychometric. ये एक्चुअल में साइकोमेट्रिक अप्रोच होती है। ये एक ऐसा हम कह सकते हैं एक अप्रोच होती है जिसमें intelligence as an aggregate, aggregate क्या होता है, टोटल होता है, of abilities about himself and herself, हम कुछ भी लगा सकते हैं इसमें। ऐसे क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, टू फैक्टर थियरी ये किसने दी थी? तो इसका वेरी क्लियर आंसर है चार्ल्स स्पीयरमैन। क्वेश्चन सिक्स देखिए, who proposed hierarchical model of intelligence consisting of abilities operating at two levels. अब अगर हम बात करें हीरार्किकल मॉडल ऑफ इंटेलिजेंस जो है जिसमें एबिलिटीज पर्टिकुलरली टू लेवल्स पे uh, काम करती हैं, तो ये किसने दिया है? तो यहाँ पर हम कहेंगे इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, जेंसन। इसका करेक्ट आंसर जेंसन है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, the structure of intellect model ये किसने जो है प्रपोज किया था? आप देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आता है। In fact the structure of intellect model was propose by J P Guilford. अब यहां पर क्वेश्चन नंबर एट देखिए, हॉवर्ड गार्डनर की जो थियरी ऑफ इंटेलिजेंस है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसको जो जाना जाता है थियरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस के नाम से। अब देखिए ये आंसर्स बहुत सिंपल हैं, बट आपको अपना इंप्रेशन ऐसे देना है कि you know everything about your subject to get better marks. Next question देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन है, the concept of intelligent quotient was proposed by. अब इंटेलिजेंट क्वोशेंट का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने प्रपोज किया था? As you can see in the screen, यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या है, विलियम स्टर्न। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, जो रेंज ऑफ इंटेलिजेंट क्वेश्चन है वो किस किस के बीच में काउंट होती है?
तो आप कहेंगे 90 टू 110 के बीच में, 90, 90 से 110 के बीच में काउंट होगी। और क्वेश्चन नंबर 11 यहाँ है emotional competence means, what do you mean by emotional competence. आपको इमोशनल कॉम्पिटेंस का मतलब बताना है, जो बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसका मतलब होता है सेल्फ मॉनिटरिंग ऑफ इमोशंस। आप अपने इमोशंस की यानी सेल्फ मॉनिटरिंग कर रहे हैं, आप देख रहे हैं अपने इमोशंस को, तो ये होती है यहाँ पर इमोशनल कॉम्पिटेंस। सो बच्चों, अगर आप, अ, ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं तो मैं ऑलरेडी पॉलिटिकल साइंस की कुछ वीडियोस दे चुका हूं जो वाइवा बेस्ड क्वेश्चन है। अगर आपने कोल्ड वार एरा पे अपना चैप्टर तैयार किया है या फिर आपने अपना चैप्टर तैयार किया है, अ, चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग, तो उसकी वीडियोस देने वाला हूं। साथ में कार्टून बेस्ड क्वेश्चंस की वीडियोस ऑलरेडी दे चुका हूं। और अगर आपकी अपनी कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, आप विदाउट एनी हेजिटेशन, अ, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना जो भी डाउट है आप मुझे बता सकते हैं। मुझसे जितना भी होगा I will definitely help you a lot. और साथ में अगर आप aspire means you really want to learn some new tips about English, तो आप मेरी कुछ वीडियोस को देख सकते हैं जिनका टाइटल मैंने दिया है first step in English. Video 1 2 3 ऐसे चल रही है, उसकी अभी 4 वीडियोस मैं डाल चुका हूं, जिसमें फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, अगर आप बिगिनर हैं तब भी, अगर आप परफेक्ट हैं, अपने आप को मानते हैं कि you know better about English language, तब भी आपको वो चीज़ें हेल्प करने वाली है, because they are not, uh, in touch nowadays. तो मैं चाहता हूं कि आप उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा और आई होप सो, uh, आपका एग्जामिनेशन बहुत अच्छा होगा। और अपनी फाइल में जो भी आपने डाटा लिखा हुआ है उस डाटा को भी आप बहुत अच्छे से पढ़ के जाइएगा, क्योंकि साइकोलॉजी में आपको पता ही है कि ये क्वेश्चन आपको वहाँ रिटर्न के लिए दिए, रा-, राइटिंग पोर्शन में दिया जाएगा, जो आपको वहीं ऑन द स्पॉट करना होता है। लेकिन साथ-साथ जो वाइवा है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपकी फिजिकल प्रेजेंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। So I hope so these tips will definitely help you to cope up with your psychological, uh, uh, viva. तो जैसा भी आपका रिएक्शन होगा, जैसे भी आपका उस टाइम जो है, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। I will wait for your suggestion and I will definitely wait for your answer. So I hope so ये कुछ क्वेश्चंस आपको हेल्प करेंगे। और इसी की जो नेक्स्ट मैं वीडियो है वो आपको देने वाला हूँ चैप्टर 2 पर। और कोई भी आपका डाउट है आप मुझे ज़रूर बताइए। Thank you very much and have very nice day.